Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं भारत चीन सीमा विवाद के बारे में। इस पर बात करने के पीछे प्रमुख दो कारण हैं। चीनी प्रधानमंत्री ली कियांग Xi Jinping के स्थान पर भारत में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे, अर्थात Xi Jinping इसमें शामिल नहीं होंगे। दूसरा, भारत में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के आयोजन से ठीक पहले चीन की सरकार ने ऑफिशियली एक नया मैप जारी किया है, जिसमें उसने भारत के Arunachal Pradesh और Aksai Chin को अपना हिस्सा बताया है, जिसके बाद से विवाद खड़ा हो गया है। यह पहली बार नहीं है जब चीन इस प्रकार की हरकत कर रहा है। इसी साल अप्रैल के महीने में चीन ने Arunachal Pradesh के 11 जगहों के नाम को बदलने की घोषणा भी की थी। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के बीच विश्व समुदाय का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने के लिए चीन इस प्रकार की हरकत कर रहा है। चीन अपनी विस्तारवादी नीति को और मजबूत करना चाहता है। यह किसी भी कीमत पर भारत सहित विश्व समुदाय को मंजूर नहीं है। अब हम बात करेंगे कि जो नया मैप चीन ने जारी किया है उसमें क्या है। ग्लोबल टाइम्स की रिपोर्ट के अनुसार चीन द्वारा जारी किए गए मैप में भारत के हिस्सों के अतिरिक्त चीन ने ताइवान और विवादित दक्षिणी चीन सागर को भी चीन का क्षेत्र दिखाया है। साथ ही चीन ने नाइन डैश लाइन को भी अपने अधिकार क्षेत्र में दिखा रखा है। चीन की इस हरकत से विवाद बढ़ गया है। चीन ने साउथ चाइना सी के बड़े भाग पर अपना दावा पेश किया है। दक्षिणी चीन सागर के क्षेत्र पर फिलीपींस, वियतनाम, मलेशिया, ब्रुनेई देश भी अपना दावा पेश करते हैं। चीन के नेचुरल रिसोर्स मिनिस्ट्री की तरफ से यह विवादित मैप जारी किया गया है। चीन ने यह विवादित map national mapping awareness week के दौरान जारी किया है। इसके साथ ही नेचुरल रिसोर्स मिनिस्ट्री के हेड प्लानर वू वेनझोंग ने इस अवसर पर यह भी कहा है कि सर्वेक्षण, मैप और भौगोलिक जानकारी राष्ट्र के विकास को बढ़ावा देते हैं। अब हम बात करेंगे भारत चीन सीमा पर जो तनाव रहता है, जो विवाद रहते हैं, उसके बारे में। भारत और चीन की सीमा पर पिछले तीन वर्षों से गतिरोध की स्थिति बनी हुई है। चीन की तरफ से होने वाली ऐसी हरकतें दोनों देशों के रिश्तों को नुकसान पहुंचाएगी। भारत और चीन ने 2020 से पूर्वी लद्दाख में सीमा मुद्दों के समाधान के लिए अब तक 19 दौर की वार्ता की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और चीनी राष्ट्रपति को जोहान्सबर्ग में हाल ही में पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में एक संक्षिप्त बातचीत करते भी देखा गया था।
चीन ने इसी वर्ष अप्रैल में 11 भारतीय स्थानों का नाम भी बदल दिया था, जिसमें आवासीय क्षेत्रों के साथ साथ पहाड़ियों और नदियों के नाम बदले गए थे। यह पहला मौका नहीं था जब चीन इस प्रकार की हरकत कर रहा था। चीन इससे पहले 2017 और 2021 में भी भारतीय स्थानों का नाम बदल चुका है, जिस कारण राजनीतिक टकराव की स्थिति उत्पन्न हो चुकी है। अब हम बात करेंगे इन सब पर भारत का पक्ष क्या है। भारत ने हमेशा से ही चीन की इस विस्तारवादी नीति का विरोध किया है। भारत पहले भी चीन की विस्तारवादी योजनाओं को खारिज करता आया है। चीन के इस रुख का दोनों देशों के द्विपक्षीय रिश्तों पर प्रभाव पड़ेगा। साथ ही जी ट्वेंटी की बैठक के दौरान चीन नए विवाद को जन्म दे रहा है। गौरतलब है कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में शामिल होने के लिए दुनिया के शीर्ष नेता भारत आने वाले हैं। अब हम बात करेंगे भारत और चीन के सीमा विवाद की पृष्ठभूमि पर। भारत चीन के साथ 3488 किलोमीटर लंबी सीमा साझा करती है। ये सीमा जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और Arunachal Pradesh से होकर गुजरती है। ये सरहद तीन सेक्टरों से बटी हुई है। पश्चिमी सेक्टर यानी जम्मू कश्मीर, मिडिल सेक्टर यानी हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड, और पूर्वी सेक्टर यानी सिक्किम और Arunachal Pradesh. दोनों देशों के बीच अब तक पूरी तरह से सीमांकन नहीं हुआ है, क्योंकि कई इलाकों के बारे में दोनों देशों के बीच मतभेद है। भारत पश्चिमी सेक्टर में Aksai Chin पर अपना दावा करता रहा है, लेकिन ये इलाका फिलहाल चीन के नियंत्रण में है। भारत के साथ उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के दौरान चीन ने इस पूरे इलाके पर कब्जा कर लिया था। वहीं पूर्वी सेक्टर में चीन Arunachal Pradesh पर अपना दावा करता रहा है। चीन का कहना है कि ये दक्षिणी तिब्बत का हिस्सा है। चीन तिब्बत और Arunachal Pradesh के बीच की मैकमोहन रेखा को नहीं मानता है। चीन का कहना है कि 1914 में जब ब्रिटिश भारत और तिब्बत के प्रतिनिधियों ने ये समझौता किया था, तब वो वहाँ मौजूद नहीं था। उसका कहना है कि तिब्बत चीन का अंग रहा है, इसलिए वो खुद कोई फैसला नहीं ले सकता। दरअसल 1914 में तिब्बत एक स्वतंत्र लेकिन कमज़ोर मुल्क था, लेकिन चीन ने तिब्बत को कभी स्वतंत्र मुल्क नहीं माना। 1950 में चीन ने तिब्बत को पूरी तरह से अपने कब्जे में ले लिया। कुल मिलाकर चीन Arunachal Pradesh में मैकमोहन लाइन को नहीं मानता और Aksai Chin पर भारत के दावे को भी खारिज करता है। अब हम बात करेंगे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के बारे में। इन विवादों की वजह से दोनों देशों के बीच कभी सीमा निर्धारण नहीं हो सका। यथास्थिति बनाए रखने के लिए लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल यानी एल ए सी टर्म का इस्तेमाल किया जाने लगा। हालांकि अभी ये भी स्पष्ट नहीं है कि दोनों देश अपनी अपनी अलग-अलग लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल बताते हैं। इस लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर कई ग्लेशियर, बर्फ के रेगिस्तान, पहाड़ और नदियां पड़ती हैं। एल ए सी के साथ लगने वाले कई ऐसे इलाके हैं जहां अक्सर भारत और चीन के सैनिकों के बीच में तनाव की खबरें आती ही रहती हैं।
इसके साथ ही भारत और चीन के बीच में जो हाल ही में विवाद हुए हैं उनके बारे में हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले पेंगोंग त्सो पर विवाद जो हुआ है, 134 किलोमीटर लंबी पेंगोंग त्सो हिमालय में करीब 14,000 फुट से ज़्यादा की ऊंचाई पर स्थित है। इस झील का 45 किलोमीटर हिस्सा भारत में पड़ता है, जबकि 90 किलोमीटर क्षेत्र चीन में आता है। वास्तविक नियंत्रण रेखा इस झील के बीच से गुजरती है। कहा जाता है कि पश्चिमी सेक्टर में चीन की तरफ से अतिक्रमण के एक तिहाई मामले इसी झील के पास होते हैं। इसकी वजह यह है कि इस क्षेत्र में दोनों देशों के बीच वास्तविक नियंत्रण रेखा को लेकर सहमति नहीं है। दोनों ने ही अपनी अलग-अलग एलएसी तय कर रखी है। दूसरा विवाद जो हुआ था वो है गलवान घाटी विवाद। गलवान घाटी विवादित क्षेत्र Aksai Chin में है। गलवान घाटी लद्दाख और Aksai Chin के बीच में भारत चीन सीमा के नज़दीक स्थित है। यहाँ पर वास्तविक नियंत्रण रेखा Aksai Chin को भारत से अलग करती है। ये घाटी चीन के दक्षिणी शिनजियांग और भारत के लद्दाख तक फैली हुई है। इस पर भी विवाद हो चुका है। इससे पूर्व में डोकलाम विवाद हुआ था। साल 2017 में डोकलाम को लेकर भारत चीन के बीच काफी विवाद हुआ था, जो 70 से 80 दिन तक चला और फिर बातचीत से सुलझ गया था। मामला तब शुरू हुआ था जब भारत ने पठारी क्षेत्र डोकलाम में चीन के सड़क बनाने की कोशिश का विरोध किया था। वैसे तो डोकलाम चीन और भूटान के बीच का विवाद है, लेकिन ये इलाका सिक्किम बॉर्डर के नज़दीक ही पड़ता है। दरअसल ये एक ट्राई जंक्शन पॉइंट है, यानी भारत, चीन और भूटान तीनों की ही सीमा यहाँ मिलती है। इसके अतिरिक्त तवांग की बात करें तो Arunachal Pradesh के तवांग इलाके में चीन की निगाहें हमेशा से रही हैं। वो तवांग को तिब्बत का हिस्सा मानता है और कहता है कि तवांग और तिब्बत में काफ़ी ज़्यादा सांस्कृतिक समानता है। तवांग बौद्धों का प्रमुख धर्मस्थल भी है, इसलिए कहा जाता है कि चीन तवांग को अपने साथ लेकर तिब्बत की तरह ही एक प्रमुख बौद्ध स्थलों पर अपनी पकड़ बनाना चाहता है। दलाई लामा ने जब तवांग के बौद्ध मठ का दौरा किया था तब भी चीन ने इसका काफ़ी विरोध किया था। इसके अतिरिक्त नाथुला, जो कि हिमालय का एक पहाड़ी दर्रा है, जो भारत के सिक्किम राज्य और दक्षिणी तिब्बत में चुम्बी घाटी को जोड़ता है, भारत की ओर से यह दर्रा सिक्किम की राजधानी गंगटोक से तकरीबन चौपन किलोमीटर पूर्व में है। 14,200 फीट ऊंचाई पर स्थित नाथुला भारत के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ से होकर चीनी तिब्बत क्षेत्र में स्थित कैलाश मानसरोवर की तीर्थ यात्रा के लिए भारतीयों का जत्था गुजरता है। उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध के बाद इसे बंद कर दिए जाने पर साल 2006 में कई द्विपक्षीय व्यापार समझौतों के बाद नाथुला को खोला गया था, क्योंकि 1890 की संधि के तहत भारत और चीन के बीच नाथुला सीमा पर कोई विवाद नहीं है। लेकिन साल 2020 के मई महीने में ये खबर आई थी कि नाथुला दर्रे के पास भारत और चीन के सैनिकों में झड़प हुई है, लेकिन इसकी पुष्टि नहीं हुई। इस तरीके से आज का ये टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ।
आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.